नमस्कर दोस्तों फोर डिवाइन में आप सबी का स्वागत हैं आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगी फ्रेंट्स आज मैं आप लोग के साथ उबले हुए आलू और अंडे से बने बहुत ही टेस्टी एक रेसिपी से एर करूंगी एक बड़ा मेरे तरीके से रेसिपी को करना के जरूर देखेगा उम्मीद करती हो पसंद आएंगे तो चले सूर करते हैं आज की रेसिपी तो आज की रेसिपी के लिए मैंने यहां पे एक बड़े साइज के आलू को बॉयल करके बॉयल करने के बाद मैंने आलू को ग्रेट करके लिए अब हम डालेंगे दो अंड साथी हम डालेंगे यहाँ पर आधा प्याज को बिल्कुल बारीक चॉप करके साथी मैंने एक हरिमेड़ को भी बारीक चॉप करके ले लिया है डालेंगे हम नमाख स्वादा नुसार तीन से चार पिंच डालेंगे हल्दी आधा चम्मच कस्पिरी रेड चिली पाउडर आधा चम्मच जीरा पाउडर और डालेंगे आधा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर अब हम अच्छे से सभी चीजों को आलू में मेक्स कर लेंगे एक बर आप मेरे कहने पर इस रेसिपी को बना के जरू देखेगा खाने में आपको बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगेगा रेसिपी बनाने के बाद थोड़ा सभी अच्छा लगे तो प्लीज दोस्तों के साथ जादा से जादा से जादा से शेयर कीजेगा आलू को मैंने यहाँ पे ग्रेट करके ले लिया है ताकि आलू के एक भी चंक्स ना रहे तो देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है तो चलते नेक्स टिप की ओर पैन में ले लेंगे हम दो चम मज तेल तेल को हम पहले गरम कर लेंगे तेल जैसी हलका गरम हो जाए हम पैन में चारो और इस तरीके से फैला लेंगे गैस का फ्लेम बिल्कुल अभी हम लोपे रखेंगे और डाल देंगे हम आलू और अंडे का बैटर चमत से हम चारो और अच्छे से इस तरीके से फैला लेंगे गैस का फ्लेम बिल्कुल हम लोपे ही रखेंगे और ढग देंगे 3-4 मिनिट के लिए जब तक नीचे की और अच्छे से हमारे फ्राइड ना हो जाए तो पैन को कॉवर कर देते 3-4 मिनिट के लिए गैस का फ्लेम बिल्कुल लोपे रहेगा 3-4 मिनिट हो गये हम एक बार चेक कर लेंगे तो स्पैचुला से हम इस तरीके से चेक करेंगे जैसे नीचे के और अच्छे से हमारे कलर चेंज हो जाए हम थोड़ा साबदानी के साथ इसे पलट लेंगे तो गैस का फ्लेम इस टाइम हम बिल्कुल बंद कर देंगे और एक प्लेट से इसे इस तरीके से पलट लेंगे देखें गैस का फ्लेम फिर से हम ओन कर देंगे और ओमलेट को हम इस तरीके से थोड़ा साबदानी के साथ मीचे रख देंगे गैस का फ्लेम हम बिल्कु लोपे रखके तीन से चार मिनिट के लिए और फ्राई करेंगे पर ढखेंगे नहीं हम खोल के इसे और फ्राई करेंगे जब तक नीचे की और अच्छे से कलर चेंज ना हो जाए और आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से हमारे जो अमलेट है फ्राई हो गया है कलर चेंज हो गया अच्छे से तीन से चार मिनिट हो गया हम अमलेट को हलका इस तरीके से चेक कर लेंगे जैसे नीचे की और अच्छे से कलर चेंज हो जाए हम निकालके एक प्लेट में रखेंगे थोड़ा सा हम पहले ठंडा कर लेंगे पैन में हम ले लेंगे तीन चम्मज तेल और तेल को पहले गरम कर लेंगे तेल जैसे गरम हो जाए हम डालेंगे एक टुकरा दाल सीनी के दो छोटी लाइची दो लॉंग साथी हम डालेंगे एक चम्मज साबुच जीरा गयास का प्लेम बिल्कु लोपे रखके फ्राई कर लेंगे और डालेंगे हम यहाँ पे एक मीडियम साइच के प्याज को छोटी छोटी चुकरों में काटके प्याज को हम फ्राई करेंगे प्याज की कलर चेंज हो जाने तब प्याज जैसी हमारा फ्राई हो जाए हम डालेंगे अद्रग लेशन का पेस्ट एक चम्माज और एक मिनिट के लिए और हम फ्राई कर लेंगे अध्रगलेशन जैसे बून जाए हम डालेंगे यहाँ पे एक मीडियम साइज के टमाटर को छोड़े छोड़े टुकरों में काटके साथी हम डालेंगे कुछ ड्राई मसाले ग्यास का फ्लेम बिल्कुल लोपे करेंगे डालेंगे नमाग स्वादनुसाद आधा चम्माज हल्ली एक चम्माज कस्मीरी रेट चिली पाउडर एक चम्माज जीरा पाउडर थोड़ा सा हम पानी डालेंगे और मसाले को 4-5 मिनिट तब तक भूनेंगे जब तक टमाटर हमारे पूरी तरीके से सौपना हो जाए तो अच्छे से हम मेक्स करके गैस का फ्लेम लो मीडियम करके ढग देंगे 4-5 मिनिट के लिए ताकि टमाटर हमारे जल्दी से सौप्ट हो जाए तो पैन को कौवर कर देंगे हम 4-5 मिनिट के लिए और बीज में खोल के आप एक बार स्टाचुला से चला भी लीजेगा अब हम ओमलेट को छोटे-छोटे पीसे में कट कर लेंगे साइज जैसे मर्जी आप यहां पे रख सकते हो आप चाहे तो इस सबजी में आलू का भी यूज़ कर सकते हो मैं आज के सबजी में आलू का यूज़ नहीं कर रही हूँ तो इस तरीके से हम लम्माई में पहले काट लेंगे फिर हम इस तरीके से और एक कट लगा लेंगे देखिए देखिए बहुती सौप्ट ये बनके तयार होता है अब इसे वैसे ही खा सकते हो दाल चावल के साथ भी बिना सबजी बनाएं देखिए बहुती अंदर से सौप्ट बनके तयार हुआ है तो चलिए सभी पीस को मैंने काट लिया है चार से पांच मिनिट हो गए और मसाले हमारा अच्छे से बोन चुका है ठामाटर भी पूरी तरीके से सौप्ट हो गया है अब हम डालेंगे करीब एक काप पाली पहले हम ग्रेवी में एक बोईल आने देंगे जैसे ग्रेवी में बोईल आ जाए हम डालेंगे आदा चम्माज गरम मसाला और साथी डाल देंगे जो हमने अंडे को फ्राइ करके रखे थे तीन से चार मिनिट के लिए हम मेडीयम फ्लिम में мин स्वे क पकाएएंगे हखे हातों से हम मेक्स कर लेंगे और पैन को कॉबर कर देंगे हम तीन से चार मिनिट के लिए गयास का फ्लिम हम मीडियम रखेंगे तो पैन को कवर कर देंगे हम 3-4 मिनिट के लिए 3-4 मिनिट हो गए और हमारा तेस्टी अंडे की सबजी बन के तेयार है लास्ट में हम डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया बस हम मेक्स करके गैस का प्लेम बन कर देंगे और जितना आपको ये सबजी देखने में टेस्टी लग रहा है खाने में भी आपको उतना ही टेस्टी लगएगा बस एक बार मेरे कहने पर जरूर बनाईएगा तो धनिया पत्ते डालके अच्छे से मिक्स कर लिया है गैस का प्लेम हम बन करके सिर्फ दो मिनिट के लिए ढखके रखेंगे दो मिनिट बाद हम सबजी को सर्व कर लेंगे तो फिर्ट आज के ये रेसिपी कैसा लगा बनाने के बाद कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा रेसिपी थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज दोस्तों के साथ जादा से जादा से शेयर कीजेगा और चैनल में नई हो तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजेगा तो नए रेसिपी के साथ हम फिर से मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार